मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि जिस तरह से आज हमारा यूथ है पूरा सोशल मीडिया पे ही डिपेंडेंट है, सुबह उठता है और अपना जो भी डाटा उसके पास होता है उसे ख़त्म करता है और उसका दिन भी शायद वहीं ख़त्म हो जाता है, क्योंकि उसे बस पूरे दिन उस पर ध्यान देना है, उसी पे रहना है। अगर वो स्टडी भी करता है तो वो उसी से ही करेगा और अगर वो एंटरटेनमेंट भी करता है तो वो उसी चीज़ से करेगा। तो मुझे सिर्फ ये जानना चाहूँगी कि अगर यूथ को कुछ जानना है या यूथ को कुछ बताना हो तो किस तरीके से बताया जाए, क्योंकि सोशल मीडिया जो उसे दिखाएगा उसे वही पता चलेगा और कुछ उसको पता नहीं चलेगा। तो किस तरह यूथ के दिमाग में कुछ अच्छी बातें या कुछ अच्छी चीज़ें उन तक पहुंचाई जाए?
देखो, जहाँ तक तो मैं वेद धर्म की बात कर रहा हूँ, गुरबाणी वेद धर्म है। गुरबाणी वेद धर्म का ही प्रचार करती है।
जी।
वेद धर्म ही समझाया उन्होंने, विवेक ही समझाया। मैंने पंजाबी भाषा में अपनी में 4000 घंटे का डाउनलोड कर रखा है अर्थ गुरबाणी के, 4000 घंटे के।
जी।
हमारी जो सिखों की यूथ है वो तो इसमें आ गई सारी, उनके लिए तो बहुत कुछ है, वो कर रहे हैं, ये बैठे हैं सारे यूथ ही है।
जी। जी।
ये पीछे लड़की है वो भी यूथ ही है ना।
जी।
जाने कितने हैं इसे पता है, मेरे साथ आते जाते रहते हैं, वो तो जागरूक हो गए। अब मैं हिंदी में करने जा रहा हूँ भक्त कबीर की वो बरेली में।
जी।
अब जब हिंदी में करूँगा तो सब सामने आ जाएगा। कुरान वाले कुरान के जो अर्थ हैं वो ठीक करने जा रहे हैं। अब कुरान के भी अर्थों के अनर्थ किए हैं, गुरबाणी के भी अर्थों के अनर्थ किए हैं। जब ये ठीक चल रहा है काम, मैं बता रहा हूँ ये बहुत तेज़ी से चल रहा है काम।
जी। जी।
अब यूथ को अभी पता आहिस्ता आहिस्ता लगेगा, लेकिन वो जो दूसरी हमारे खिलाफ पार्टी है ना, उनके चैनल हैं, वो लोग उनको देखता है जो यूथ, बहुत सा यूथ ऐसा उन्हें हमारे अच्छे नहीं लगते। अब उसे क्या करेंगे तुम? वो अश्लीलता को ही देखना चाहता है, वो अश्लीलता फैलाते हैं। समस्या ये है कि हर आदमी की रुचि एक नहीं होती। लीडरों को समझना चाहिए, बदलना चाहिए। जो नीचे वाले लोग हैं वो तो कई प्रकार की उनकी अलग अलग रुचि है, उसे आप कैसे बदलेंगे? बदलेंगे लीडर लोग। अब धर्म जब इकट्ठे होके एक ही चीज का प्रचार करेंगे तो बहुत जल्दी, इसमें 193 देशों के साइन हैं एजेंडे पे, ऐसी बात नहीं है। अब ईरान ने 8-10 मुल्क हैं, ईरान का उसी पैटर्न पे एक राज चल रहा है।
मुसलमान देश सारे इसी पैटर्न पे बहुत जल्द आने वाले हैं। सबको यूथ जागरूक हो जाएगा। वो बैन लगा देंगे मीडिया पे। उन्होंने जो बैन लगाए हैं ना ये फिल्मों पे मुसलमान, अच्छा किया है, लेकिन हमारे लोग तो उसके विरुद्ध हैं।
जी।
ये नहीं चाहते उधर को हम जाएं धर्म की तरफ को, इनकी दुकानदारी बंद हो जाएगी।
जी।
ये भी तो देखो, शैतान की और भगवान की लड़ाई है। भगवान की लड़ाई हम लड़ रहे हैं, भगवान के बंदे, हम भगवान के बंदे हैं, पब्लिक के सेवक हैं, पब्लिक के सेवक हैं, भगवान के बंदे हैं। भगवान भी सेवा ही कर रहा है हमारी। बताओ किससे क्या लेता है? बारिश पड़ी, किसी ने कोई पैसा दिया? दिया। किसने करी बारिश? भगवान ने। ये सिस्टम किसने बनाया? भगवान ने। वो सेवा करता है, हमें कहता तुम भी सेवा करो। <clears throat> भगवान के बंदे भगवान के एजेंट होते हैं, मैसेंजर होते हैं, मैसेज देते हैं उसका, अपने करेक्टर के जरिए मैसेज देते हैं। ऐसा कुछ करते हैं जो भगवान चाहता है
जी।
उनका, वो ऐसा कुछ करते हैं जो भगवान को अच्छा लगता है। इंसान को भले अच्छा लगे ना लगे, ये बात नहीं है उन पे। <coughs> भक्तों ने जो कुछ किया, पब्लिक को अच्छा, राजा को अच्छा क्यों नहीं लगा? <coughs> क्यों? राजा शैतान था। जो राज करने की इच्छा रखता है वो शैतान है। भगवान का राज है, लेकिन भगवान नजर कहीं नहीं आता। भगवान को टैक्स लेता है बताओ?
नहीं।
हर राजा टैक्स लेता है।
जी।
भगवान ने कहां बैरियर लगा रखा है ये बताओ?
कहीं भी नहीं।
टैक्स लेता है कोई?
नहीं।
फिर इंसान क्यों लेता है भाई? ये बैरियर किसने बनाए?
बिल्कुल सही।
इंसान ने।
इंसान है।
तोड़ दो इन्हें बैरियर को।
जी।
पंछियां उड़ के चले जाते हैं, कोई पासपोर्ट होता है?
नहीं।
तोड़ दो सबको।
जी।
यूथ खड़ा होकर तोड़ दे सब, सब ठीक हो जाएगा।
जी। जी।
दुनिया का यूथ खड़ा हो जाए, सब बैरियर तोड़ दो, कुछ नहीं हमें चाहिए।
जी।
जहां मर्जी हम जा सकते हैं, जहां मर्जी नौकरी कर सकते हैं, जहां मर्जी शादी कर सकते हैं, तोड़ दो सब।
जी।
भगवान तुम्हारे साथ है।
बिल्कुल सही।
लेकिन तुम्हें तो लड़ाया जाता है, ये देश हमारा है, देशभक्ति है, ये है वो है। भगवान कहाँ गया? भगवान भक्ति छोड़ के देशभक्ति ले आए।
जी।
बदमाश, बैरियर लगाने थे ना, बांट दिया तुमको। इन बातों को समझना होगा।
जी।
भगवान भक्ति को देशभक्ति बना दिया।
कि बांट दिया, बैरियर लगाने हैं उन्होंने, टैक्स लेना है तुमसे, आप ऐश करनी है, तुमसे काम करवाना है, तुम तो भेड़ बैल हो, जो तो तुम भुज तुम खाओ, अनाज हम खाएंगे, ये तो वो बात है।